स्टूडेंट्स, आपको मालूम होगा कि जैसे हर जगह पे अच्छाई होती है वहाँ पर बुराई भी हो सकती है। seo भी इससे बरी नहीं है। seo में भी बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी हैं और बहुत सारी बुरी चीज़ें भी हैं, और गूगल उन चीज़ों को अच्छा कहता है जिसके मुताबिक, जो उनके मुताबिक उनकी गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए आप अपनी वेबसाइट को ऑप्टिमाइज़ करते हैं तो वो बेहतर चीज़ें कहलाती हैं। उसको नाम दिया गया है white hat SEO। So white hat SEO basically वो सारे काम हैं या वो सारी एक्टिविटीज़ हैं जो आप अपनी वेबसाइट को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए या लिंक बिल्डिंग के लिए अगर आप उसको अडॉप्ट करें तो वो अलाउड हैं या वो उनकी इजाज़त दी गई है कि आप वो काम कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी हैं जो गूगल ने मना की हैं और उन उन चीज़ों को या उन एक्टिविटीज़ को ब्लैक हैट के नाम से जाना जाता है। सो ब्लैक हैट seo उसको कहते हैं जो ऐसी एक्टिविटीज़ जो गूगल ने या दूसरे सर्च इंजन ने मना की हों कि आप वो नहीं करेंगे तो वो काम आप नहीं कर सकते हैं। सो, इनकी डिटेल मैं आपको बताता चलूँ कि वाइट हैट seo बेसिकली वो काम है सारे जो सर्च इंजन्स को कोशिश करते हैं कि वो उसको फॉलो करें, क्योंकि सर्च इंजन्स इंसान नहीं है। सर्च इंजन्स मशीन्स हैं या एल्गोरिदम्स प्रोग्राम्स हैं जिनको एक ख़ास फार्मूले के तहत बनाया गया है, वो एक ख़ास फार्मूले के तहत चीज़ें फॉलो करते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि वो गूगल को या दूसरे सर्च इंजन्स को चीट करके ऊपर आ सकते हैं। सो वो उस कोड को या उस प्रोग्राम को ब्रेक करने की कोशिश करते हैं, उसको साथ दो नंबरी करने की कोशिश करते हैं ताकि वो जल्द अज़ जल्द ऊपर रैंक कर जाएं और जैसे ही वो रैंक करेंगे उनको ट्रैफिक मिलेगी, ट्रैफिक मिल के वो ऑफ कोर्स सेल्स या लीड्स जनरेट कर सकते हैं। अब मसला ये है कि गूगल का एक ही बिज़नेस है, वो प्राइमरी बिज़नेस जो है वो है सर्च। गूगल ने हज़ारों की तादाद में पीएचडीज़ डॉक्टर्स बिठाए हुए हैं जो इस चीज़ को समझते हैं, इन प्रोग्राम्स को रन करते हैं, इन प्रोग्राम्स को ऑप्टिमाइज़ करते हैं, मतलब कि उसको बेहतर बनाते हैं दिन ब दिन और उसमें नए फीचर्स ऐड करते हैं। जैसे जैसे गूगल नए फीचर्स ऐड करता है वैसे वैसे लोग जो हैं उसको कोशिश करते हैं कि ब्रेक भी करें। सो, असल में ये एक मुसलसल रेस चल रही है एक अच्छाई और बुराई की। जिस तरह से गूगल नई चीज़ लॉन्च करता है लोगों को लगता है कि हम इसको ब्रेक करेंगे और उसके ऊपर आ जाएंगे, जबकि ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर ऐसा पॉसिबल होता भी है तो वो बहुत लिमिटेड हद तक होता है। सो वाइट हैट seo उन चीज़ों का नाम है जो गूगल ने कहा है कि आप ऐसा करें। फॉर एग्ज़ाम्पल गूगल ने कहा है कि वेबसाइट अच्छी बनाएं, या आप गूगल कहता है कि आप स्पीड ऑप्टिमाइज़ करें अपनी वेबसाइट को कि अगर कोई मोबाइल से लोड करे या डेस्कटॉप पे लोड करे तो वो with in milli seconds website load हो जानी चाहिए। सो ये अच्छी बात है क्योंकि गूगल भी चाहता है कि यूज़र्स को वैल्यू मिले और वो ये चाहता है कि जिस तरह से वो यूज़र्स को वैल्यू देता है आप भी यूज़र्स को वैल्यू दें। इन सारी एक्टिविटीज़ को जब हम वाइट हैट seo में काउंट करके, लेकिन कुछ लोग ये मानते हैं कि अगर वो ब्लैक हैट करेंगे तो वो वाइट हैट से ज़्यादा अच्छा काम कर सकते हैं। अक्सर ऐसा होता भी है क्योंकि गूगल एल्गोरिदम के तहत चलता है, उसके सेट पैरामीटर्स हैं। कुछ लोगों को वो ब्रेक करने में महारत हासिल हो जाती है और वो क्या करते हैं कि वो उसको ब्रेक करके उस पर रैंकिंग लाने की कोशिश करते हैं। वेबसाइट्स रैंक हो जाती हैं अक्सर, लेकिन ये इंतहाई ख़तरनाक और डेंजरस अमल है बिकॉज़ गूगल को जैसे ही चीज़ चीज़ पता चलती है कि लोग एक नहीं, ये मतलब काफ़ी सारे लोग एक ही तरीके से एक ख़ास किस्म की टेक्निक अप्लाई करके वो एक वेबसाइट को रैंक कर रहे हैं और जो एक्चुअल में हकदार लोग हैं, जो अच्छ-, अच्छी वेबसाइट्स हैं जिनको गूगल पर रैंक करना चाहिए था, वो अब रैंक नहीं कर पा रही हैं। सो गूगल अपने एल्गोरिदम से किसी को प्ले नहीं करने देगा। क्यों? क्योंकि जिस दिन गूगल का ये एल्गोरिदम क्रैक हो गया उस दिन गूगल भी एज अ कंपनी अपने एल्गोरिदम को बेच नहीं सकेगा। और ये वही चीज़ है जो गूगल को गूगल बनाती है, क्योंकि अगर गूगल में दो नंबर करके लोग ऊपर रैंक करना शुरू कर देंगे तो वो अच्छी वेबसाइट्स नीचे रह जाएंगी। सो ब्लैक हैट और एस वाइट हैट seo, ये दोनों seo पैरेलल में चलती हैं। कुछ लोग ब्लैक हैट में बहुत यकीन रखते हैं और वो कोशिश करते हैं कि शॉर्टकट्स के साथ छोटे रास्ते लेके, जंप्स लगा के या दो नंबरियां करके वो seo कर लेंगे। लेकिन अल्टीमेटली होता ये है कि जब वो एक कर लेते हैं, जितनी जल्दी वो ऊपर जाते हैं उतनी जल्दी वो नीचे भी आ जाते हैं। इन दो seo टेक्निक्स के अलावा एक तीसरी टेक्निक भी है जिसका नाम है grey hat SEO। So grey hat SEO ये वो seo है जिसमें लोग ये समझते हैं कि वो ना सिर्फ वाइट हैट बल्कि एक ब्लैक हैट दोनों का मिक्स करके वो एक्टिविटीज़ करेंगे तो अल्टीमेटली वो एक अच्छी seo कर सकते हैं। ग्रे हैट सर्विसेज या ग्रे हैट seo की टेक्निक्स वो होती हैं जिसमें दोनों का मिक्सचर होता है, दोनों को मिलाकर सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। वो लोग वो काम भी करते हैं जो वाइट हैट में गूगल करने को कहता है और वो लोग वो काम करने में भी बिलीव रखते हैं जो गूगल मना करता है। तो कुछ चीज़ें फॉर एग्जांपल वो कह गूगल ये कहता है कि आप फोर्स ना करें, आप ज़बरदस्ती ना करें, आप गूगल को रैंक करने दें, कंटेंट अच्छा लिखें, कोशिश ये करें कि वैल्यू प्रोवाइड करें। जब आप वैल्यू प्रोवाइड करेंगे लोग लिंक्स देंगे और लिंक्स देंगे तो अल्टीमेटली आप ऊपर आएंगे। लेकिन कुछ लोग लिंक्स लेने के लिए, चूँकि कंटेंट करना एक कंटेंट क्रिएट करना या कंटेंट लिखना एक मेहनत तलब काम है, इसमें काफ़ी इन्वेस्टमेंट भी अक्सर लग जाती है। लेकिन कुछ लोग इसको करने की बजाय ये समझते हैं कि हम शॉर्टकट लेकर किसी से बाय करके लिंक्स लगा सकते हैं।
वो लिंक्स वो भी लेते हैं, फिर साथ वो गूगल की कही हुई बातों पे भी अमल करते हैं। तो ये जो टेक्निक है ये ग्रे हैट टेक्निक कहलाती है, जिसका मतलब ये है कि आप ना तो पूरे वाइट हैट में फॉल करते हैं, ना तो आप ब्लैक हैट में फॉल करते हैं। तो करते करते अल्टीमेटली आपको ये फ़र्क करना बहुत ज़रूरी होता है कि आप किस तरह की एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। हमारी कोशिश ये होगी कि हम सारे वाइट हैट टेक्निक्स को अंडरस्टैंड करें, क्योंकि white hat techniques long term techniques हैं और यही लॉन्ग टर्म गूगल पसंद भी करेगा। क्यों? अगर आप ब्लैक हैट करेंगे तो आपको बिल्कुल भी रैंकिंग्स मिल तो शायद जाएं, अव्वल तो मिलेंगी नहीं, लेकिन अगर मिल भी गई तो मे बी आपको वो ज़्यादा देर तक रुकेंगी नहीं। तो हमारा course around white hat SEO techniques होगा और हम कोशिश ये करेंगे कि सारे वो काम जो गूगल रिकमेंड करता है, जो बाकी सर्च इंजन रिकमेंड करते हैं, हम वही करेंगे।